Hello dear learners, welcome to mgsec English classes. तो आज हम पढ़ेंगे Tense का अगला चैप्टर Present Perfect Continuous। ठीक है, Present Perfect Continuous, तो इसमें परफेक्ट भी है और कंटिन्यूअस भी है। मतलब कि इसकी अगर पहचान हम करें तो कोई ऐसा कार्य, ठीक है, जो पूर्ण और प्लस अपूर्ण, यानी कि कंप्लीट और इनकम्प्लीट दोनों, ठीक है, लेकिन कुछ भाग उस कार्य का कुछ भाग पूरा हो और कुछ भाग अधूरा हो, यानी कि कुछ भाग जारी हो, तो वह क्या होगा? परफेक्ट कंटिन्यूअस हो जाएगा। तथा ठीक है, प्लस पूर्ण प्लस अपूर्ण होना चाहिए और उसके साथ साथ क्या दिया हो? समय दिया हो, ठीक है, और तथा वाक्य के अंत में, वाक्य के अंत में क्या आ जाए? है, हैं, हो और हूं। ठीक है, तो अगर कोई दिया हुआ एक्शन है और उस एक्शन के कुछ भाग कंप्लीट हैं और कुछ इनकम्प्लीट हैं, इनकम्प्लीट हैं, और उसके साथ साथ टाइम भी दिया हो, यानी कि जो एक्शन है, जो कार्य है, वो कंप्लीट हो कुछ भाग और कुछ भाग इनकम्प्लीट हो और उसके साथ साथ टाइम दिया हो और अंत में है, हैं, हो, हूं, तो वो Tense कौन सा होगा? Present Perfect Continuous। और Present Perfect Continuous बनता कैसे है? प्रेजेंट परफेक्ट में क्या लगता है? हैज है, और इसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है बीन, और कंटिन्यूटी दर्शाने के लिए वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में क्या लगा देते हैं? I N G. ठीक है, हैज किसके साथ लगता है? एक वचन, यानी कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। तो सब्जेक्ट अगर एक वचन में है तो क्या लगेगा? हैज बीन, और वर्ब में I N G. ठीक, और अगर प्लूरल सब्जेक्ट है, आई तथा प्लूरल है, तब क्या लगता है? तो सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हैज बीन, वर्ब में I N G, आई तथा प्लूरल सब्जेक्ट रहेगा तो हैव और बीन और प्लस वर्ब में I N G. इसमें जो टाइम दिया रहता है, ठीक, तो टाइम के लिए हम यहाँ बता दे रहे हैं, जो टाइम रहेगा उसमें दो तरीके का टाइम होता है। एक होता है point of time, point of time, और एक होता है period of time, period of time. तो पॉइंट ऑफ टाइम को दर्शाने के लिए, पॉइंट ऑफ टाइम को दर्शाने के लिए हम कौन सा प्रीपोजिशन यूज करते हैं? सिंस।
और पीरियड ऑफ टाइम को दर्शाने के लिए क्या यूज करते हैं? फॉर। तो अगर साधारण भाषा में समझें तो सिंस जो है ये निश्चित समय के लिए कहाँ यूज होता है? निश्चित समय, ठीक। और फॉर जो होता है अनिश्चित समय, अनिश्चित समय, ठीक। ये हो गया। अब इन दोनों में से केवल एक चीज याद कर लेना है और वो है फॉर का यूज। तो फॉर का यूज कहाँ करते हैं? अगर वाक्य में आ जाए दो घंटा, दो दिन, दो हफ्ता, दो महीना, ठीक है, दो साल, या फिर आ जाए कई दिनों से, कई महीनों से, कई सालों से, ठीक है, कई दिनों से, कई महीनों से, कई सालों से, या बहुत दिनों से, बहुत दिनों से, ठीक। तो ई सब जब आएगा तो क्या लगेगा? फॉर। बाकी सब में सिंस में क्या लग जाएगा? बाकी सब, ठीक। जैसे अब एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे अब इसको समझना है हमको कि कैसे हम समझेंगे। किसान सुबह से अपना खेत सींच रहे हैं, ठीक। मैं तुम्हें दो दिनों से, दो सालों से, ठीक है, अंग्रेजी पढ़ा रहा हूं, ठीक। तो अब इसमें जो कार्य है, इसमें कार्य क्या है? सींचना, और इसमें है पढ़ाना, ठीक। तो ये किसान सुबह से सींच रहे हैं, यानी कि कुछ खेत तो सींच ही दिए होंगे और अभी भी सींच रहे हैं, इसका मतलब कुछ बाकी होगा, इसीलिए सींच रहे हैं। तो इसमें जो कार्य का कुछ हिस्सा पूरा हो गया है और कुछ बाकी है। मैं दो सालों से पढ़ा रहा हूं, तो कुछ तो बहुत दो साल में पढ़ाई दिए होंगे और अभी भी पढ़ा रहे हैं, इसका मतलब कुछ बाकी है, ठीक। तो अब क्या करना है, इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं। किसान सींच रहे हैं, ज्यादा लोग हैं तो द फार्मर्स ठीक, फार्मर्स बहुवचन है तो हैव बीन, सींचना, टिल माने, टिल माने क्या, वाटर मीन्स सींचना होता है, ठीक है, वाटर मीन्स सींचना, I N G जोड़ दिए, वाटरिंग क्या चीज, अपना खेत, तो बहुवचन के साथ अपना की अंग्रेजी क्या आता है, देयर, और खेत माने होता है फील्ड, और बहुवचन है तो यस। कब से, सुबह से। अब इसमें दो घंटे में सुबह वगैरह आया नहीं तो इसमें क्या लग जाएगा, सिंस मॉर्निंग, ठीक है, ये हो गया। मैं आई, आई के साथ क्या लग जाएगा, हैव बीन, पढ़ा रहा हूं, पढ़ाना का अंग्रेजी होता है टीच, I N G जोड़ दिए, टीचिंग, किसको, तुम्हें, पहला ऑब्जेक्ट, क्या अंग्रेजी, तो क्या और किसको, दोनों का ऑब्जेक्ट होता है, तो सजीव वाला पहले लिखते हैं, यू, क्या पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश, कब से, दो सालों से, तो इसमें आ गया दो दिन, दो महीना, दो साल। अब दो के जगह पे ये जो गिनती है वो चेंज होता रहता है, एक घंटा भी हो सकता है, आधा घंटा भी हो सकता है, पाँच दिन हो सकता है, दस दिन हो सकता है, दस साल हो सकता है, ठीक है। इंग्लिश फॉर दो साल क्या होगा, टू इयर्स, ठीक। तो ये हो गया, हाँ यहाँ पे इनकम्प्लीट रहेगा, स्पेलिंग छूट गया था, सॉरी, ठीक। तो ये हो गया हमारा कुछ एग्जाम्पल। अब इसके बाद थोड़ा सा और बढ़ जाते हैं आगे। तो ये ध्यान रखना है सिंगुलर सब्जेक्ट, प्लूरल सब्जेक्ट, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा और समझा दें हम, और सिंस फॉर को नहीं मिटा रहे हैं अभी क्योंकि इसमें थोड़ा सा और समझना है। सुलेखा पांच वर्षों से इस विद्यालय में पढ़ा रही है। वह अपने वह अप्रैल से अपने मित्र के यहाँ, मित्र के, अपने मित्र के साथ, या वह अप्रैल से विदेश यात्रा करने की सोच रहा है। ठीक है। अच्छा, इसमें नहीं वगैरह तो नहीं आया, इसको निगेटिव में बना दे रहे हैं। हाँ, सब वही है, इसको निगेटिव में, निगेटिव और एक इंटेरोगेटिव। कितने बच्चे दो घंटों से कक्षा में शोर मचा रहे हैं, और नहीं वाले में लिख दे रहे हैं वह कई दिनों से अपना पाठ नियमित रूप से याद नहीं कर रहा है। ठीक है, अब ये हो गया, नहीं वाला भी हो गया, इंटेरोगेटिव भी हो गया। तो पहले इसका देखते हैं। सुलेखा सब्जेक्ट हो गया, सुलेखा एक वचन है तो हैज बीन, पढ़ाना टीच, I N G जोड़ दिए टीचिंग। कहाँ पढ़ा रही है? इस विद्यालय में, इन दिस कॉल, अच्छा स्कूल, कॉलेज नहीं होगा, सॉरी स्कूल हो जाएगा, इन दिस स्कूल। कब से? पाँच वर्षों से, तो फॉर फाइव ईयर्स ये हो गया। वह याद नहीं कर रहा है तो वह लड़का है ही, तो ही के साथ क्या लग जाएगा? हैज, नहीं आ गया नॉट, फिर बीन लगाएंगे। और याद करना लर्न, I N G जोड़ दिए लर्निंग, अपना पाठ, हिज लेसन, कैसे? तो नियमित रूप से, रेगुलरली।
कितने दिनों से? कई दिनों से। तो फॉर कई का हो गया मेनी, डेज माने दिन। प्रश्नवाचक शब्द आ गया, कितने बच्चे, तो उसका अंग्रेजी सबसे पहले लिखेंगे हाउ मेनी चिल्ड्रेन। ठीक है, अब इसमें ध्यान से देखेंगे तो सब्जेक्ट है नहीं, तो यही सब्जेक्ट बन जाता है। और जब सब्जेक्ट हो गया तो उसके बाद बहुवचन है चिल्ड्रेन, तो हैव लग जाएगा, हैव बीन। शोर मचाना, शोर मचाने का अंग्रेजी होता है मेक ए नॉइज। शोर मचाने का अंग्रेजी क्या होता है? मेक ए नॉइज। और अंतिम अक्षर ई जब हो तो उसको हटा करके आई एन जी जोड़ते हैं, मेकिंग ए नॉइज। तो how many children have been making a noise दो घंटे से, तो क्या लिख देंगे? फॉर टू आवर्स। ठीक, तो ये हो गया हमारा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो इस तरीके से डेली एक एक Tense का वीडियो पढ़ते चले जाइए, ठीक है। और Tense जब ख़त्म होगा तो हम पैराग्राफ Writing करा देंगे, यानी कि जो प्रश्न आते हैं बोर्ड में पैराग्राफ वाले, उसको सॉल्व करवाएंगे। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जब आपको Tense बनाने आ जाएगा तो क्वेश्चन आंसर लिखने आ जाएगा, Central Idea बनाने आ जाएगा, और पैराग्राफ वगैरह भी, एसे, application सब कुछ लिखने आएगा। ठीक, तो आई होप ये अब वीडियो आपको अच्छा लगेगा और ये समझ में आया होगा। ठीक है, तो good luck for your exam, thank you.